राधे श्याम, जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी मंगल में होंगे, स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। आप लोगों को पता ही है कि गणेश चतुर्थी से लेके गणेश विसर्जन तक 10 दिन तक गणेश महोत्सव रहता है। तो इस 10 दिन में हम लोग आपके लिए एक सीरीज, मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं आपके लिए एक सीरीज लेके आऊंगी जिसमें मैं गणेश जी से संबंधित आपको सारी जानकारी दूंगी कि उनका शीश क्यों कटा, माता पार्वती के कहने पे उनका शीश क्यों कटा, भगवान भोलेनाथ ने उन्हें आखिर हाथी का सिर ही क्यों लगाया, गणेश भगवान का जो शीश कटा था आखिर वो कहाँ गया और माता पार्वती के कहने पर ही भगवान भोलेनाथ ने उनका शीश क्यों काटा, क्या माता पार्वती के सचमुच मैल से ही गणेश भगवान का प्रादुर्भाव हुआ था। ये सारी जानकारी मैं आपको 10 दिन में देने वाली हूँ, लेकिन अभी 2 दिन बीत चुके हैं, बाकी 8 दिन बचे हैं। इस 8 दिन में मैं आपको समस्त जानकारी दे दूंगी, क्योंकि मेरा नेट स्लो था इसलिए मैं वो वीडियो अपलोड नहीं कर पाई। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि भगवान शिव ने माता पार्वती के साथ गणेश भगवान की पूजा अर्चना वंदना अपने विवाह में की थी, और ये बात हमें समझ में नहीं आई कि जब गणेश भगवान, गणपति भगवान माता पार्वती और भोले बाबा जी के पुत्र हैं तो उन्होंने अपने विवाह में किस प्रकार से गणेश भगवान की, गणपति जी की पूजा अर्चना वंदना करी। अब इस डाउट को क्लियर करने के लिए मेरे पास है ये रामचरितमानस। रामचरितमानस का ये बालकांड मैं खोल रही हूँ आप लोगों के सामने। बालकांड का ये 100वां नंबर का मैं दोहा पढ़ रही हूँ, यहाँ पे मेरी क्लिप लगी है। 100वां नंबर का दोहा है रामचरितमानस के बालकांड का 100वां नंबर का दोहा। मैं ऊपर स्क्रीन पे भी दे दूंगी, आप भी जरूर पढ़िए। इसमें लिखा है कि, या फिर आप रामचरितमानस में भी पढ़ सकते हैं, मैं स्क्रीन के ऊपर भी आपको ये दोहा लिख दूंगी। मुनि अनुशासन गणपति पूजौ शंभु भवानी, दोबारा रिपीट कर रही हूँ, मुनि अनुशासन गणपति पूजौ शंभु भवानी, अर्थात ऋषि मुनियों की आज्ञा से माता पार्वती ने और भगवान भोलेनाथ ने गणेश जी का पूजन किया। तो अब आपके मन में भी डाउट हो जाता है कि ऐसा कैसे संभव हो गया, जब गणेश भगवान माता पार्वती और भोले बाबा जी के पुत्र हैं तो क्या उनके विवाह से पूर्व ही माता पार्वती और भोले बाबा की संतान उत्पन्न हो गई थी? फिर क्या रामचरितमानस झूठ बोल रही है? ऐसा कुछ भी नहीं है, ये दोनों बातें अलग अलग हैं। ये लोग भ्रम में वही पड़ जाते हैं जिनको अपने सनातन धर्म के ग्रंथों का पूरी तरीके से नॉलेज नहीं है, पूरी तरीके से जानकारी नहीं है। जी हाँ, अब मैं आपको बताती हूँ कि जब भी आप पैदा होते हो या आपके घर पे कोई बच्चा पैदा होता है या फिर आपका विवाह होता है, तो पंडित जी या फिर कोई ब्राह्मण द्वारा आपको बताया जाता है कि आपके देवगण हैं, ऋषिगण हैं, अथवा राक्षस गण है। देवगण, मनुष्यगण अथवा राक्षस गण, ये तीन गण होते हैं। जैसे कि मेरे गण जो है वो राक्षस गण है, मेरे हस्बैंड के मनुष्य गण है। तो जब आपके घर पे कोई बच्चा होता है तो आराम से एक पंडित जी आते हैं और वो बताते हैं कि भैया इसके पैर सोने के हैं, इनके पैर तांबे के हैं, इनके पैर ऐसे हैं, या फिर इनके गण राक्षस गण हैं, इनके गण देवगण हैं, इनके गण मनुष्य गण हैं। जब आपका विवाह होता है तब वो बताते हैं। जब सृष्टि का उत्पादन हुआ ब्रह्मा जी द्वारा, तो ब्रह्मा जी ने तीन गण अपने आप से ही प्रकट करे थे। उनका नाम था देवगण, मनुष्यगण और राक्षसगण। ये तीनों गण ब्रह्मा जी द्वारा उत्पन्न करे गए थे। अब इन तीनों गणों की शक्ति से उन्होंने एक गणपति को स्थापित किया। मैं बता रही हूँ आपको, पूरी डाउट आपको क्लियर करके चली जाऊंगी कि इन तीनों गणों पर अपना आधिपत्य कौन स्थापित कर सकता है, इन तीनों गणों की जो कमान है वो किसके हाथ में रहेगी। तो इन तीनों गणों की शक्ति से उन्होंने एक देव को प्रकट किया, उनका नाम रखा गया गणपति अथवा गणेश। अर्थात जो ये तीन गण हैं, इनके जो अधिपत्य हैं, इनकी कमान जिसके हाथ में है उनका नाम गणपति है, उनका नाम ही गणेश है। जैसे कि हमारे देश में भी एक ऐसे अधिपति हैं, एक ऐसे हमारे देश की कमान भी एक ऐसे व्यक्ति के पास होती है जिसको पास पावर होती है कि वो जब चाहे किसी को फांसी दे सकता है और चाहे तो फांसी रुकवा सकता है। जी हाँ, एकदम सही समझ रहे हो, मैं राष्ट्रपति जी की ही बात कर रही हूँ। वैसे ही इन जैसे भी कोई भी संगठन होता है उसका एक अध्यक्ष होता है, तो वो उस संगठन का क्या है, अध्यक्ष। उस संगठन की कमान किसके पास है, उस अध्यक्ष के पास। वैसे ही ये जो तीन गण हैं, देवगण, मनुष्यगण और राक्षस गण, इन तीनों की जिसके पास कमान है वो है गणपति, गण धनपति। अर्थात इन तीनों के जो स्वामी हैं, अर्थात इन तीनों की जिस पे कमान है वो है गणधनपति अर्थात गणपति अर्थात गणेश। तो भगवान शिव ने और माता पार्वती ने अपनी शादी से पूर्व जिनकी पूजा अर्चना वंदना करी थी, जो रामचरितमानस में आती है, वो इन्हीं की पूजा अर्चना वंदना करी थी। तो यहाँ तक तो आपका डाउट क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अब आगे से आपको कोई पूछे तो आप फटाफट से आंसर अथवा उत्तर दे देना। मैं हमेशा कहती हूँ कि मैं जो भी जानकारी आपके लिए लेके आती हूँ वो हमेशा शास्त्रों के अनुसार ही होती है। अब दूसरा क्वेश्चन, लोग कहते हैं कि माता पार्वती के मैल से भगवान गणेश का प्रादुर्भाव हुआ, भगवान विनायक का प्रादुर्भाव हुआ, तो इसमें कितनी सच्चाई है, चलिए वो जान लेते हैं। शिव महापुराण के अनुसार मैं आपको बता रही हूँ कि शिव महापुराण में ये आता है कि माता पार्वती के मैल से नहीं, माता पार्वती ने जो उपटन लगाया था उसको बोलते हैं मेम, उसको मेम बोलते हैं। तो माता पार्वती के मेम में जब उन्होंने वो उपटन लगाया तो उस मेम में 5 तत्व समाहित हो गए, क्योंकि हमारे शरीर में 5 तत्व होते हैं। वो 5 तत्व कौन कौन से होते हैं? क्षितिजल पावन गगन समीरा, पंच रत्न ये अधम शरीरा। रामचरितमानस में आया ना कि ये 5 रत्न से ही, 5 तत्व से ही हमारा शरीर मिलके बना है। तो ये 5 तत्व हमारे शरीर में होते हैं। जब माता पार्वती ने वो उपटन लगाया तो उनके शरीर के 5 रत्न उस उपटन में समाहित हो गए, जो कि गणपति जी ने उनसे बोला था जब उन्होंने गणेश भगवान की पूजा अर्चना वंदना करी थी। मैं बताती हूँ, पूरी स्टोरी बताऊंगी आपको, पूरी वीडियो इंटरेस्टेड होने वाली है, आपको पूरी वीडियो देखनी है। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर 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 करना है। तो आगे से कोई बोले कि माता पार्वती के महल से हुआ था तो सर्वथा उसका खंडन कीजिए, क्योंकि माता पार्वती क्या नहाती नहीं थी जो इतना मैल इकट्ठा हो गया उनके शरीर में। तो माता पार्वती के मैल से नहीं, मेम से, अर्थात उपटन की जब प्राण प्रतिष्ठा करी गई तब जाके विनायक जी का प्रादुर्भाव हुआ था। अब आपको ये कथा बताती हूँ जो आप लोगों ने सुनी भी होगी, थोड़ी सी मैं रिपीट कर देती हूँ कि एक बार माता पार्वती जी स्नान के लिए जा रही थी। ये मैं आपको शिव महापुराण के अनुसार बता रही हूँ। हर ग्रंथ में अपनी अलग अलग कथा है, जैसे कि ब्रह्मवैवर्त पुराण में अलग है, गणेश पुराण में अलग है, लेकिन ये मैं शिव महापुराण के अनुसार आपको बता रही हूँ कि शिव महापुराण के अनुसार एक बार माता पार्वती जी स्नान के लिए जा रही थी। उन्होंने कार्तिकेय जी को बुलाया और कार्तिकेय जी से बोला कि हे कार्तिकेय जी, मैं स्नान के लिए जा रही हूँ, आप जरा द्वार पे खड़े हो जाइए, किसी को भीतर मत आने दीजिए। कार्तिकेय जी द्वार पे खड़े हो गए। जब माता पार्वती स्नान करके आ ही रही थी, उन्होंने देखा कि भोले बाबा जी अंदर बैठे हुए हैं। अब माता पार्वती को बड़ा क्रोध आ गया। उन्होंने कार्तिकेय जी को बुलाया, हे कार्तिकेय, मैंने तुमसे कहा था ना किसी को अंदर मत आने दीजिए, तो ये भोले बाबा अंदर क्या कर रहे हैं? अब कार्तिकेय जी ने बोला, मैया क्षमा चाहूंगा, लेकिन आपने कहा था किसी को अंदर मत आने दीजिएगा, आपने मुझसे ये नहीं कहा था कि स्वयं साक्षात भोलेनाथ भी अंदर नहीं आ सकते, कि पिताजी भी अंदर नहीं आ सकते। अब माता पार्वती जी ने कार्तिकेय जी को थोड़ा सा डांट दिया होगा, बच्चों का तो स्वभाव है, बच्चों को डांट दो तो गुस्सा हो जाते हैं। अब माता पार्वती जी ने जब कार्तिकेय जी को डांटा तो कार्तिकेय जी ने बोल दिया कि मैं आपका पुत्र नहीं हूँ, जो कि 100% सत्य बात थी। मैं आपका पुत्र नहीं हूँ, भोले बाबा का पुत्र हूँ। अगर आपको इसमें भी डिटेल में वीडियो चाहिए कि कार्तिकेय जी किसके पुत्र थे, जैसे कि कार्तिकेय जी गंगा मैया के पुत्र थे और गंगा मैया कौन थी? भोले बाबा जी की मानस पत्नी थी। कार्तिकेय जी ने भोले माता पार्वती से बोला कि मैं आपका पुत्र नहीं हूँ, मैं तो भोले बाबा का पुत्र हूँ। और ये कह के कार्तिकेय जी चले गए। अब माता जो है वो कोप भवन में चलेगी। देखिए पहले जमाने में क्या होता था, जब कोई स्त्री नाराज हो जाती थी, जब कोई देवी नाराज हो जाती थी तो वो कोप भवन में चली जाती थी। जैसे कि आप लोगों ने रामचरितमानस भी पढ़ी होगी, रामचरितमानस में भी आया है कि जब मैया केकई राजा दशरथ से नाराज हुई तो वो कोप भवन में चलेगी। अब जब कोप भवन में माता चली गई तो वहां पे जया और विजया आई। जया और विजया माता पार्वती की दो सखियां थी। जया और विजया ने बोला कि भोले बाबा के जितने भी गण हैं, नंदी हो गए या फिर कोई भी भोले बाबा का गण है, वो केवल भोले बाबा की ही बात सुनते हैं। तो हे पार्वती, आप ऐसा कीजिए कि आप भी एक ऐसे पुत्र की प्राप्ति कीजिए कि जो केवल आपकी ही बात माने, जो केवल आपकी ही बात सुने। अब माता पार्वती को ये बात उनके दिमाग में आ गई। वो भोले बाबा जी के पास जाती हैं और भोले बाबा जी से पूछती हैं कि हे भोले बाबा जी, मुझे भी एक पुत्र चाहिए। तो भोले बाबा जी ने बोला कि आपको ये श्राप मिला हुआ है कि आप कभी भी, आपको ये श्राप मिला हुआ है कि आपकी कोख से कभी भी कोई संतान उत्पन्न नहीं हो सकती। अगर आप इस पे भी डिटेल में वीडियो चाहते हो तो मुझे बताइए कि मुझे बताइए, मैं इसमें भी डिटेल में वीडियो बनाऊंगी कि माता पार्वती को श्राप किसने दिया, कैसे दिया, कब दिया, इसमें भी मैं आपके लिए डिटेल में वीडियो बना दूंगी। तो फिर आप ऐसा कीजिए कि आप गणपति जी को याद कीजिए, जो इन तीनों गणों के प्रधान हैं। आप तो रोज उनकी पूजा अर्चना वंदना करती हैं, आप गणपति जी को याद कीजिए, वो ही आपकी शंका का समाधान कर पाएंगे। अब माता पार्वती जी सुबह सुबह स्नान ध्यान करके माता पार्वती जी ने गणपति जी को याद किया है। और जैसे ही माता पार्वती ने गणपति जी को याद किया है, गणपति जी साक्षात उनके सामने आ गए हैं और माता पार्वती से उन्होंने बोला है कि बताइए आपको क्या चाहिए, किस कारण आपने मुझे याद किया है। माता पार्वती ने उनसे बोला कि हे गणपति जी, मैं आपसे हाथ जोड़ के अनुरोध करती हूँ कि आप तीनों गणों के स्वामी हो, सृष्टि के रचयिता हो, रचयिता ने आपको खुद उत्पन्न किया है, आप अनादि हो, आपका अंत नहीं हो सकता, तो आप सबकी मनोकामना पूरी करते हो, मेरी भी एक मनोकामना पूरी कीजिए कि आप मुझे एक पुत्र की प्राप्ति करा दीजिए। अब गणपति जी ने उनसे बोला कि आपको कैसा पुत्र चाहिए। माता पार्वती जी सोच में पड़ गई, तो उन्होंने बोला कि मुझे आपके जैसा ही पुत्र चाहिए। और जैसे ही माता पार्वती ने ये बोला कि मुझे आपके जैसा पुत्र चाहिए, गणपति जी ने बोला कि हे माता, मेरे जैसे तो केवल मैं ही हूँ, मेरे जैसा कोई दूसरा नहीं है, आप परेशान मत होइए, मैं स्वयं ही आपका पुत्र बन के आऊँगा। कल जब आप स्नान करने के लिए जाओगी तो जो आप उपटन लगाओगी, जो मेम लगाओगी, वो उपटन को आपके 5 तत्व उस उपटन में समाहित हो जाएंगे जो आपके शरीर के अंदर ही होते हैं, और उसमें से आप मुझे प्रार्थना अर्चना वंदना करना, मैं आपको एक मंत्र दे रहा हूँ, ये मंत्र पढ़ना, उसके बाद मेरा प्रादुर्भाव हो जाएगा। माता पार्वती ने ठीक ऐसे ही किया। माता पार्वती जी अगले दिन स्नान करने के लिए गई और जब माता पार्वती जी स्नान करने के लिए गई तो उन्होंने एक उपटन को लगाया। उपटन को लगाने के बाद उनके शरीर में, हर किसी के शरीर में 5 तत्व होते हैं, तो उनके शरीर में भी, शरीर से ये पांचों तत्व उस उपटन में समाहित हो गए। माता पार्वती जी ने जब वो उपटन उतारा तो उससे एक बालक की आकृति तैयार करी और गणपति द्वारा जो भी मंत्र दिया गया था उनका आह्वान किया और वो मंत्र बोला। और जैसे ही माता पार्वती जी ने वो मंत्र बोला है, एक सुंदर सा बालक उनके सामने प्रकट हो गया। अब जैसे ही सुंदर सा बालक उनके सामने प्रकट हो गया, माता पार्वती से उसने बोला, हे मैया प्रणाम, आप मेरा नाम बताइए। अब माता पार्वती ने बोला है कि आपने मेरे विनय को हरा है, अर्थात आपने मेरे दुख को हरा है, इसलिए आपका नाम विनायक है। बोलिए विनायक भगवान की जय। तो गणेश भगवान जी का सबसे प्रथम जो नाम था वो था विनायक। आगे की कथा मैं आपको दूसरी वीडियो में बताऊंगी कि कैसे माता पार्वती के कहने पर ही भगवान शिव ने अपने पुत्र विनायक का शीश काटा था। जी हाँ, ये शीश काटने के लिए भी माता पार्वती ने बोला था। इसके लिए आपको अगली वीडियो देखनी पड़ेगी। तब तक के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस प्रकार से माता पार्वती के कहने पे भगवान भोलेनाथ ने अपने पुत्र का शीश काटा। तो चलिए, जय जय श्री कृष्णा, हरे राम, Hari bol, जय श्री राम।